Hi welcome my friends and my dear student, मैं santosh kumar patel और आप देख रहे हैं techno plus study channel. तो आज आपके सामने मैं जो लेकर आया हूँ वीडियो, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और बेसिक है, Math basic to advance. मैंने जो प्लेलिस्ट स्टार्ट किया, मतलब जो क्लास चला रहा हूँ वो एकदम बेसिक से मैथ, अरिथमेटिक, अलजेब्रा, त्रिकोणमिति, सभी चीज़ें, उसके साथ ज्योमेट्री, मतलब सभी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, ठीक है। साथ ही साथ आपका जो क्षेत्रफल से रिलेटेड भी मिलेगी, क्षेत्रमिति भी आपको मिलेगी, मेंसुरेशन भी मिलेगा, मतलब सभी की यार बेसिक मिलेगी। ऐसा नहीं है अगर आप मैथ पढ़ना चाहते हैं प्लीज़ मेरी प्लेलिस्ट जरूर पूरा पढ़ डालिए, जो भी जितनी पिछली है, और आगे भी इसमें स्टे हो जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके सभी जुड़ जाइए। जितनी भी बेसिक चीज़ें मैं अगर बेसिक बता दूंगा तो आप बड़ी सवालें जरूर करने लगे। बेसिक से मैं स्टार्ट किया हूँ क्लास, जोड़ घटाना, गुणा भाग, फ्रैक्शन, डेसिमल, करणी, सभी चीज़ें मैं बता चुका हूँ। वर्गमूल, घनमूल, ट्रिक से, बेसिक से भी वर्गमूल, घनमूल, वर्ग निकालना, घन निकालना, सभी यार बता चुका हूँ। गुणा भाग आप एकदम बहुत आसान आसान तरीका बताया हूँ, तो आप स्थित होइए, हमारे चैनल पर मिलेगा सभी चीज़ें। अभी मैं गुणा के लेकर आऊँगा पार्ट ना, बहुत ही धाकड़ पार्ट होगा, चाहे जितने का गुणा होगा आप सेकंडों में कर देंगे, एकदम पक्का। देखिए यहाँ पर मैं कोण बताने वाला हूँ। कोण, कोण क्या है? कोण तो यार एकदम कोई बात ही नहीं, कोण क्या है समझ रहे हैं। उसके बाद एंगल जिसको बोलते हैं। बाकी कोण कितने प्रकार के हैं ये डिफिकल्ट आपको पड़ता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर कोण मैं यहाँ बनाया हूँ। कोण का मतलब होता है एक ही हो गई क्या आपकी रेखा और यहाँ किरण, जिसमें एरो लगा होता है किरण होती है, ठीक है। हाँ, दिशा कोई ना कोई दिशा की तरह जाती है। तो ये आपका रेखा हो गई जिसके दो कोण, जो दो बिंदु होंगे, ए बिंदु और बी बिंदु। अगर यही चीज़ आपका ऐसे जाती है और यहीं पर तीर बनता है, इसका कोई सिरा ही ना होता तो ये किरण होती, ठीक है। हमारा जब बिंदु है तो ये रेखा के रूप में हम बोल सकते हैं, एक रेखा है, एक रेखा हो और इस रेखा पर कहीं एक रेखा और हो, चाहे उसको काटे, चाहे उस वहीं से निकले, मतलब या तो यहाँ से निकले, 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 या तो आपका ऐसे पार भी कर जाए, या तो इसको पार भी कर दे। तो ये जो कौन से कौन से बन रहे हैं, कौन जिसको बोलते हैं कोण, कोना, कोना मतलब कोना, कैसे भी कोना हो, चाहे वो सटा हो, फैला हो, चाहे इस तरीके, इस तरीके, इस मतलब कैसा भी हो, कोना आपका चाहे जैसा भी हो। यहाँ पर भी कोना बन रहा है, यहाँ पर भी कोना बन रहा है, यहाँ पर भी कोना बन रहा है, यहाँ पर भी कोना, चारों तरफ कोना बन रहा है, तो इसी को बोलते हैं कोण। कोण मतलब दो भुजाओं के बीच की जो एक आ, स्पेस होगा जो बताएगा आपका कि कितनी दूरी पर ये मतलब दोनों भुजाएं आपस में सटी हुई हैं कि इतनी, तो वही आपका कोण होगा। कोण बस अब समझ लीजिए कोण कहाँ पर होगा। जैसे मैंने ये बनाया और इसको मैंने यहाँ पर बनाया, तो यहाँ पर क्या बना, कोण बना ना, यहाँ पर भी बना और इधर से देखिए ये भी तो बना, क्या देखिए यहाँ पर मैंने रेखा खींचा, इस पर मैंने नीचे यहाँ रेखा खींचा, कोण बना। एक बात देखिए यहाँ रेखा खींचा, अभी कोण बना है, अभी भी कोण बना है, अभी भी कोण बना है, सब पता चलेगा कौन कौन सा कोण बना है, देखते जाइए बस ऐसे। आप देखिए मैं कोणों का सिलसिला चालू कर रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहला नंबर चलते हैं शून्य कोण। किस पर चलता हूँ, शून्य कोण। देखिए यहाँ पर मैंने एक रेखा लिया, ठीक है, और यहाँ से मैंने इसको ऐसे लिया, अब ये एक रेखा है, ठीक है, एक रेखा है और ये इस पर है, किस मतलब इस देखिए ऐसे मैंने एक रेखा बनाया, ए और बी है और एक रेखा मैंने सी लिया, तो इसके बीच में कुछ कोण बना, कुछ कोण बना ना, तो ये तो कुछ ना कुछ कोण है, जैसे मैंने इसको तीस अंश लिखा, ये कुछ ना कुछ कोण है। और अगर इसी तरीके से मैंने ये बनाया, यहाँ पर मैंने इस तरीके से बनाया, तो ये ए बी थी और इसमें सी यहाँ पर आ गया, ठीक है। और इसी तरीके से मैंने ये कोण लिया, इस तरीके से बनाया, तो ए बी सी ए बन गया। और इसी तरीके से मैंने ये कोण लिया और कुछ इस तरीके से बनाया, यहाँ पर ए बी और यहाँ पर सी आ गया, ठीक ठीक। और इसी तरीके से मैंने ये कोण लिया, ए बी और यहाँ पर आपका सी आ गया, ठीक है। इस तरीके से मतलब इसको हम ऐसे बनाते जा रहे हैं, ध्यान देते जाइए, ठीक, ऐसे। और यहाँ पर मैंने एक रेखा लिया, यहाँ पर मैंने ए बी बनाया और एक रेखा आपका, एक रेखा आपका यहाँ पर बन गया, ये हो गई आपका सी डी हो गई, ठीक। यहाँ पर मैंने एक रेखा बनाया, यहाँ पर ए बी यहाँ से यहाँ तक थी और सी वाली आपकी यहाँ हो गई, ठीक है, सी वाली यहाँ हो गई। और यही रेखा सी वाली आपकी ना होकर के केवल ए बी ही होती, मान लीजिए यहाँ पर ए सॉरी ए होती बी होती और इसको ऐसे काट देती, ये आपकी सी डी हो जाती, इस तरीके से सी डी हो जाती, ऐसे हो जाती, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को हम देखेंगे, ठीक है। और यहाँ से मैं स्टार्ट, ये ए है और ये बी है, ये ए है और ये बी है, सारी चीज़ समझते जाइए। देखिए अगर इस तरीके से तो कुछ ना कुछ कोण बन रहा है, मैंने बोला कि तीस बन रहा है तो तीस बन रहा है, पर ये, ये क्या है जो इतना फैली है, ये इतना ना फैले, मतलब ए बी वाली रेखा यहीं पर सी आर रहे, सी यहीं पर रहे, सी क्या हो यहीं पर रहे, मतलब सी आपकी यहीं पर रहे, मतलब ये जरा से भी नहीं फैली है। जब जरा से भी नहीं फैली है तो ये शून्य कोण हो गया। कौन सा कोण हो गया? शून्य कोण, मतलब फर्स्ट टाइप कोण। कौन सा कोण? फर्स्ट टाइप कोण, मतलब जिसके बीच का कोण आपका कुछ भी नहीं है, कोई भी नहीं है। मतलब ये जो दोनों का झुकाव है, मैंने बोला ये झुकाव देखिए तीस पर था, ये वाला इसमें का झुकाव कितना है, सेम उसी पर है। जब झुकाव कुछ भी ना हो, मतलब शून्य के बराबर हो, तब आपका शून्य अंश कोण होगा। और यही चीज़ आपका फिर से अगर देखिए यहाँ से इसमें क्या है, इसमें कोई कोण बना नहीं है, लेकिन इसमें जो है, इसमें जो है आपका यहाँ से गया और यहाँ तक गया, मतलब ए वाली ए वाली यहाँ से आपका कोण गया, यहाँ से यहाँ से फिर यहाँ पर आया, ठीक है, यहाँ से। लेकिन इसमें कोई भी नहीं, ये आपका 360 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 360 हो जाएगा। इस चीज़ को समझते जाइएगा, ओके। तो अब हमें क्या क्या करना है, देखिए दो कोण हम क्लियर कर दे रहे हैं। पहला कोण शून्य कोण होगा, जिसकी, जिसके दोनों रेखाओं के बीच का झुकाव कुछ शून्य हो, कुछ भी ना हो, शून्य हो, उसे शून्य कोण कहते हैं। अब जिसके कोण, जिसके कोणों का झुकाव फिर से इतना झुकाव हो जाए कि फिर उसी पर आ जाए, उसी पर फिर आ जाए, ऐसे यहाँ पर गया इतना झुकाव, इतना झुकाव, यहाँ पर पूरा है, तो ये आपका हो जाएगा संपूर्ण कोण। तो आपका संपूर्ण कोण हो जाएगा, ये आपका दस नंबर हो जाएगा, ठीक। इसके बाद आइए यहाँ पर अब चलते हैं न्यून कोण। न्यून कोण किसको बोलते हैं, आपको पता है कि न्यून कोण उसे कहा जाता है जो नब्बे के बीच हो, ठीक है। जिस का, जिस कोण का मान, जिस कोण का मान आपका जीरो से नब्बे हो, कितना हो, जीरो से नब्बे हो। ध्यान दीजिएगा, न्यून कोण का मान होगा जीरो से नाइन्टी के बीच, जीरो से नाइन्टी के बीच। तो इसका मतलब इसमें का ये देखिए, ये आपका नाइन्टी एंगल है, ये आपका नाइन्टी एंगल है, एकदम सीधा, एकदम ऐसे सीधा, एक साइड एकदम सीधा, ये आपका नाइन्टी एंगल है। ये कौन सा है, ये समकोण है। नाइन्टी एंगल को हम समकोण बोलते हैं, चौथा है, ठीक है। और अगर ये नाइन्टी से कम चाहे जितना हो, चाहे यहाँ पर हो, यहाँ पर हो, यहाँ पर हो, मतलब नाइन्टी से कम चाहे जितना हो, तो हमारा ये न्यून कोण हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, ये न्यून कोण है जो कि आपका दूसरा है, क्या है, ये दूसरा है। अब बन रहा है तीसरा अधिक कोण। अधिक कोण किसे कहते हैं, अधिक कोण उसे कहते हैं जिसका कोण का मान नब्बे से एक सौ अस्सी होता है। इसमें आपका ये होता है अधिक कोण नाइन्टी से एक सौ अस्सी, ठीक है, ये नाइन्टी से, इसका मान शून्य होता है, नाइन्टी से एक सौ अस्सी होगा, मतलब कि नाइन्टी से एक सौ अस्सी देख रहे हैं तो ये वाला है जिसको हम मान रहे हैं कितना, नाइन्टी से एक सौ अस्सी आपका यहाँ पर मान ले रहे हैं एक सौ बीस है, कितना है एक सौ बीस, तो ये आपका है जान लीजिए तीसरा, कितना है, तीसरा वाला है, ओके। बात को समझ गए। यहाँ पर आपका शून्य कोण है, यहाँ पर आपका तीन सौ साठ है,
हम तो कबो नहीं करते और छुट्टी दे दी हफ्ता में एक दिन रोज चढ़ाई।
इस तरीके से अभी सब चीज़ें समझ गए। तो इतनी चीज़ें। अब क्या होता है, कभी कभार आपका एक होता है रिज कोण, सम, मैंने सब चीज़ें चार तक मैंने बता दिया, समझ लिए। जीरो से यहाँ समकोण में आपका कितना होता है, समकोण में आपका नब्बे होता है, इसमें नाइन्टी एंगल होता है। रिज कोण होता है एक सौ अस्सी, डायरेक्ट एक सौ अस्सी होता है, तब एक सौ अस्सी होता है। जैसे ये है, ये कोण नंबर आपका कौन सा हो गया, पाँच नंबर,
मुलाई नहीं छुट्टियाँ करते हैं।
पाँच नंबर, ठीक है। तो आप बात को समझ गए होंगे सारी चीज़ें। पाँच नंबर तक मैंने प्रत्यावर्ती प्रतिवर्ती कोण, इसको भी मैं बताता हूँ। प्रतिवर्ती कोण, पूरक कोण, पूरक कोण की अगर चर्चा करते हैं, जो चीज़ मतलब पूरे दो कोणों को अगर पूरक करता है तो उस तरीके से चीज़ें आती हैं। मतलब जब दो कोण आपका, दो कोण जोड़े और कोण उसका मान आ जाए नब्बे अंश, दो कोणों का योग अगर आपका नब्बे अंश हो जाता है तो एक कोण दूसरे कोण का पूरक होता है। मतलब ये आपका कोण होते हैं, दो कोणों को अगर जोड़ें तो उसका नब-, नब्बे आ जाए, वो अब किसी तरीके से वो त्रिभुज में भी काम कर सकता है, त्रिभुज में आपका काम करेगा, मतलब त्रिभुज एक इस तरीके से होगा, मान लीजिए ये त्रिभुज है और यहाँ पर आपका ये जोड़ लिए मान लीजिए दो कोण, अगर इनको दो तो ये, ये कोण एक दूसरे का पूरक कोण होगा। तो हमें दो कोणों को जोड़ें तो हमारा दो कोण जोड़े तो पूरक कोण होगा। देखिए इसमें एक्स प्लस वाई दो कोण जोड़े तो हमारा नब्बे के बराबर हो, कितना बराबर हो, नब्बे के बराबर हो, तो पूरक कोण होता है। और संपूरक कोण यही बात होती है, संपूरक कोण अगर दो कोण मतलब जब दो कोणों का योग 180 अंश होता है, दो कोणों का योग 180 अंश होता है तो ये एक दूसरे का कोण यहाँ पर अगर हम जोड़ते हैं एक्स और वाई को जोड़ते हैं तो हमारा आता है एक, एक सौ अस्सी अंश, कितना आता है एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। ये, ये भी हो गया। शीर्षाभिमुख कोण इसे कहते हैं, जी, जो इधर का कोण है यहाँ पर एक्स है तो यहाँ पर वाई है, यहाँ पर अगर आपका ए है तो यहाँ पर आपका बी है, ठीक है। मतलब ये कोण ये कोण एक ही होगा, मतलब यहाँ पर अगर 40 है तो यहाँ पर भी 40 होगा, यहाँ पर अगर 80 है तो यहाँ पर भी 80 होगा, जो भी होगा मतलब एक दूसरे को वैसे उधर ही होगा। तो इस बात को ध्यान रखना है कि शीर्षाभिमुख कोण मतलब ये उसके जो ये एक्स की तरह हो इसके विपरीत, इसके विपरीत शीर्षाभिमुख कोण कहते हैं, जो कि चित्र नंबर आपका है यहाँ पर आठ नंबर, कौन सा है, आठ नंबर फिगर, ये है आठ नंबर फिगर आपका शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है। शीर्षाभिमुख कोण मतलब एक दूसरे के शीर्ष पर रहते हैं। अब उसके बाद आपका आ गया संपूर्ण कोण, संपूर्ण कोण आपका यहाँ पर हो गया, यह पहले मैंने बता दिया, कोई भी बच नहीं रहा है। अब हम थोड़ा सा एक चर्चा और कर लेते हैं, कभी कभार आपका आता है, यहाँ पर देखते हैं क्या ग्यारह नंबर रैखिक युग्म कोण, दो कोण और देख लेते हैं, रैखिक युग्म, ठीक। और इसके बाद देख लेते हैं बारह नंबर पे एकांतर कोण, एकांतर कोण। यार हम सभी देख लें इसको, प्लीज़ यार इसको कमेंट इस पर ज़रूर करना, इतनी मेहनत से आपके लिए मैं सारी चीज़ें कलेक्ट करके ले आ रहा हूँ। बताइए ऐसा कोई चीज़ छोड़ा नहीं मैंने। एक रैखिक युग्म कोण मैं यहाँ पर बताता हूँ, देखिए जैसे ये कोण है, यहाँ पर इसको रहने दीजिए, यहाँ पर मैं बना दूँ, चित्र बना है क्या मतलब ये बना है। देखिए ये जो कोण है, अगर ये आपका एक रेखा पर दो कोण हो, एक रेखा हो, पूरी पूरा मान कितना होता है, यहाँ पर देखिए एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी हो, और अगर इसमें एक सौ अस्सी, अगर इतना आपका तीस हो गया, ये आपका तीस हो गया, तो इधर कितना होगा जो बचे पूरा का पूरा यहाँ से यहाँ तक कितना है एक सौ अस्सी, इतना तीस हो गया तो इतना पूरा तो एक सौ अस्सी था, एक सौ अस्सी में तीस घटा मतलब डेढ़ सौ, ये कितना होगा डेढ़ सौ, मतलब ये रैखिक युग्म हो, मतलब यहाँ पर अगर आपका साठ है तो यहाँ पर आपका एक सौ बीस होगा। ये एक दूसरे के रैखिक युग्म है, एक दूसरे के क्या है रैखिक युग्म है, जो कि आपका आएगा ग्यारह नंबर चित्र। कौन सा नंबर चित्र, ग्यारह नंबर चित्र यहाँ पर ये आ गया। एकांतर कोण क्या है? एकांतर कोण ध्यान दीजिए, जैसे कि आपका दो रेखा हो गई, एकांतर कोण इस तरीके से होगा। यहाँ पर आपका दो रेखा है और ऐसे रेखा है, यहाँ पर जो कोण यहाँ पर होगा इसके विपरीत, चाहे जहाँ पर यहाँ पर हो, यहाँ पर जो कोण है इसके विपरीत सेम यहाँ पर है, मतलब ये एक वाला कोण यहाँ पर एक वाला कोण बना देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आपका दो नंबर कोण बनाया तो यहाँ पर आपका चार नंबर, यहाँ पर आपका क्या बनाता हूँ, एक नंबर कोण पाँच नंबर कोण बराबर। तो इस तरीके से ये आपका एका, एकांतर कोण होगा। एकांतर कोण का मतलब होगा ऐसे हो, एक इधर हो तो एक आपका इधर हो, मतलब इस तरीके से देखिए जेड के आकार है, जो यहाँ पर कोण हो वही कोण यहाँ पर हो, इस तरीके से। कंडीशन समझ लीजिएगा, अगर आपको एकांतर कोण समझना है तो यहाँ पर देखिए, इसको मैं दिखा देता हूँ, ये वाला कोण, ये वाला कोण, ये, ये है एकांतर कोण। कौन सा कोण है? एकांतर कोण, बारह नंबर चित्र। मतलब ये वाला कोण जितना होगा, अगर ये चालीस है तो ये भी चालीस होगा, मतलब ये पचास है तो यहाँ पर भी पचास होगा और इसके विपरीत यहाँ पर भी पचास होगा। ऐसे ऐसे ये आपस में रहेंगे, समांतर रेखा होनी चाहिए, दोनों समांतर पैरेलल होनी चाहिए, बस ये एकांतर कोण हो गया। अब इसमें हम एक छोड़े थे प्रतिवर्ती कोण, प्रतिवर्ती कोण छोड़े थे। देखिए प्रतिवर्ती कोण क्या होता है, जैसे यहाँ पर आपका कितना है, ये वाला कोण आपका है दो सौ सत्तर है, कितना है दो सौ सत्तर है, तो दो सौ सत्तर है तो उसके पूरे का तीन सौ साठ में अगर जो भी घटा दिया जाए, जैसे कोण आपका पचास कोण है, एक कोण निकाला आपने पचास है, तो आप तीन सौ साठ में घटा दीजिए, जो भी कोण मतलब जो कोण खुद है और जितना बच रहा है पूरे गोले में से तीन सौ साठ में वही होता है उसको प्रतिवर्ती कोण। मतलब ये तीन दो सौ सत्तर है इधर, तो तीन सौ साठ में अगर इसको हम घटा देंगे दो सौ सत्तर तो हमारा कितना बचेगा, तीस इधर बचेगा, तीन सौ साठ नब्बे बचेगा, कितना बचेगा नाइन्टी बचेगा। तो इस तरीके से हमारा कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा। और ये हमारा दो सौ सत्तर तो है नहीं, इसको हम लिख देते हैं थोड़ा ज़्यादा, नहीं तो ये, <coughs> ये हम लिख देते हैं तीन सौ बीस, तीन सौ दस लिख देते हैं, कितना तीन सौ दस। अब तीन सौ दस इसमें घटा दें क्योंकि वो दो तीन सौ दस है और तीन सौ दस घटाएंगे तो हमारा ये कितना हो जाएगा पचास अंश, कितना हो जाएगा पचास अंश। ये हमारा चित्र हो जाएगा आपका प्रतिवर्ती कोण छः नंबर, छः नंबर चित्र। ये होगा तीन सौ साठ में घटाना होगा, तीन सौ साठ माइनस आपका कोण, थीटा कोण, कोई भी थीटा कोण घटा दीजिए, ये हो जाएगा आपका शीर्षाभिमुख कोण। यहाँ पर आपका इस तरीके के चित्र, संपूर्ण कोण यहाँ पर आपका ऐसे ही पूरा रहेगा, रैखिक युग्म कोण ऐसे रहेगा, एकांतर कोण ऐसे रहेगा, ठीक है। तो मैंने सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी थी। बात को अगर समझ गए हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर जो ये दो चीज़ें नहीं समझ पाए, पूरक कोण संपूर्ण कोण, मतलब दोनों कोण को, दो कोण अगर किसी दो कोण को अगर हम जोड़ लेते हैं, अगर आपका उसका मान अगर नब्बे आ गया तो इसका मतलब वो पूरक कोण है, और संपूरक अगर दोनों कोण को जोड़ लिए और उसका मान एक सौ अस्सी आ गया तो वो आपका हो जाएगा संपूरक कोण, ठीक है।
ये आता है आपका ऐसे, मान लीजिए यहाँ पर आपका एक कोण बना हुआ है, एक कोण इस तरीके से है, एक कोण इस तरीके से, ये आपका तीस है और ये आपका साठ है। अगर इन दोनों को कोण को मिला दिए तो हमारा ये दोनों कोण आपस में क्या हो गए, दोनों पूरक कोण एक दूसरे के पूरक हो गए। ये चीज़ आपका समझ लेंगे। बाकी आपको जहाँ कहीं भी दिक्कत हो कमेंट कर देना। ये कोण आपको पहचानना इस तरीके से। कभी भी कोण निकालना हो तो 180 में 360 में घटाएंगे। हमेशा ध्यान दीजिएगा, आधा आधा जो होता है 180 होता है और पूरा गोला 360 होता है। पूरा गोला 360 यहाँ पर मैंने बनाया, पूरा गोला 360, ठीक है, ओके। तो ऐसे यही था बेसिक आपको लिए मैंने बनाया, सोचा कि सारे कोण को समझा दूँ। आपको जब ज़रूरत होगी तो इन सब कोण की बहुत ज़रूरत पड़ेगी। जब आप नाइन्थ में पढ़ेंगे, टेंथ में आपको पढ़ रहे हैं, अगर आप रेखाएं कोण पर पढ़ रहे हैं तो ज़रूर इन सबको कोण को समझ लीजिएगा, सारे कोण को ज़रूर पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा। ऐसे कोण को निकालना हो, कभी भी शीर्ष अभिमुख कोण निकालना हो तो 180 में यहाँ पर जो कोण हो वही कोण यहाँ पर होगा। एकांतर कोण निकालना हो तो जो कोण यहाँ पर होगा वही कोण इसके विपरीत में होगा, शीर्ष अभिमुख वाला काम करेगा। और यहाँ पर जो मतलब एक रेखा पर जो एक इधर हो, और इसमें कुछ होते हैं आपके कुछ आंतरिक कोण, दो रेखाओं के बीच आंतरिक कोण, बाह्य कोण, ये तो अलग नियम होता है, वो त्रिभुज चतुर्भुज में काम करेगा आपका। तो इस तरीके से कोणों को हमने कुछ छोटा बेसिक लेकर गया। अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट कर देना, और मेरे सेकंड चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन है, प्लीज़ उसको mobile computer technology related video डालते हैं उसमें, और कंप्यूटर को कोर्स स्टार्ट करेंगे जैसे आप लोग कमेंट करेंगे। और यहाँ पर मैं पूरा आपका कॉन्सेप्ट बताऊंगा, बेसिक जितना भी हो मैथ का, चाहे जिस मैथ का हो तो आपको हो जाएगा, ओके। और अंग्रेजी भी बता रहे हैं, आपका ट्रांसलेशन यार करवाते हैं, या ट्रांसलेशन करवाते हैं एकदम ईजी तरीके से, आप मीनिंग याद है बस आप कर देंगे बिना कोई ग्रामर सीखे। मैं करवाता हूँ हर हफ्ते में, जरूर देखिए यार, चैनल पर जुड़ जाइए, ओके। चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching.